हलो डियर इस्टुडेट माइनम इस प्रजोल सिंग और मैं आपका टाप 10 क्लास में बच्चो स्वागत करता हूँ जैसा कि पीछे लेक्चर में हमने साधार पधरती तक कर लिया था और आज हम देखेंगे आपका आयू-पी-ए-सी नामन क्लेचर क्या होता है आयू-पैक पढ़िए या आयू-पैक पढ़िए दोनों बच्चो एक ही बात है तो इसका एगर फूल-फार्म की बात करें बच्चो इसका यदि हम फूल-फार्म की बात करें फूल-फार्म तो फूल-फार्म क्या आग बच्चो इसका आई-सी इंटरनेशनल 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 यूनियन आप्योर इंटरनेशनल यूनियन आप्योर अप्लाइद काविस्टी ये बच्चु होता आपका आउपिस्टी का पूरा मतलब इंटरनेशनल यूनियन आप्योर अप्लाइद काविस्टी तो इसके तहर बच्चो हम क्या करते हैं इसके तहर ये आपका एक संग है बच्चो इसने कार्बनिक योगितों की संख्या जब बहुत ज़्यादा हो गई तो एक नई विधी प्रस्तुत की रसानाग्यों के सामने प्रस्तुत की गई कि आप इस विधी से अब नामट लिचक करें तो रसानाग्यों ने मिलकर ये नहीं विधी बराई और इस विधी के क्या क्या बाते हैं और कैसे हम करेंगे और इसके बारे में हम सिखें तो सबसे पहले बच्चो अगर आपका कार्बनिक योगिक है बच्चो अगर बच्चो आपका कार्बनिक योगिक है तो कार्बनिक योगिक बच्चो दो प्रकार के होंगे में ली एक बच्चो खुली स्रिंखला वाले होते हैं आपके खुली स्रिंखला वाले होते बच्चो ओपें चैन कंपाउंड होते बच्चो और एक क्या होते हैं आपके बंद स्रिंखला वाले होते हैं एक क्या होते हैं आपके बंद स्रिंखला वाले योगिक होते हैं बच्चो एक खुली स्रिंखला वाले योगिक होते हैं तो बच्चो जो आपके खुली स्रिंखला वाले योगिक होंगे जो आपके खुली स्रिंखला ले योगी होंगे, उसमें कार्बन के जो टर्मिनल कार्बन होंगे, जो अंतिम कार्बन होंगे बच्चों, आगे किसी कार्बन परमाड से नहीं जोड़े होंगे, और जबकि जो बंद स्रिंखला ले योगी होंगे बच्चों, उसके कार्बन एक च्मिद्ट को एक यह यह इंतिम पर्माड आगे किससे जुड़ा है कि आगे किसा। जुड़ा है न क्यों एक दू कि पुरकर भार्माड एक से जुड़े हुए है और जास पी यहां को के जो कार्बन परमाण है एक दूसरे से अपके टर्मिनल कार्बन परवार नहीं जुड़े हुए हैं तो इसे हम क्या क的时候 खुली सरिंखला यूगी कहेंगे और आपके शिलेबस में आपके श Baptist में कि जBACK खुली इस रिंक खलाने याओगिक सीखें. तो बच्चों यहाँ पर हम आपका डेखेंगे खुली सुर्णाले योगिकों का नामकरण हम कैशे करेंगे? तो आपके लिए बच्चों हम एक ट्रिक देते हैं.. आप ट्रिका बच्चों आपका एधिक याद केजीन है... आप ट्रिक याद रख़्ें। आपका क्या है? तो इसमें सबसे पहले आप लिखें आयू-पी-ए-सी आयू-पी-ए-सी जो नेम होगा बच्चो किसके लिए खुली सरिंख्वाल ले योगी के लिए तो इसका जो सूत्र होता है बच्चो सूत्र क्या होता बच्चो पूर अलगन प्लस मूल सब्द प्लस प्रात्मिक अनुलगन और प्लस दुतियक अनुलगन और प्लस क्या बच्चो आपका दुतियक अनुलगन सबसे पहले क्या बच्चो पूर लगन है अपका फिर मूल सब्द है और फिर प्रात्मिक अनुलगन है और बच्चों फिर क्या आपका दुत्यक अनुलगन है और इस तुत्र के माध्यम से हम किसी भी खुली स्रिंखला वाले कार्बनिक योगिक का नामकर कर सकते हैं तो सबसे हम बच्चों का पूरल नगनत्यी और पूंक किया है यह जो टर्मॉलाज़ दीए से जानले था पूरलंगन ऑर प्रात्मिक और शित्यक अनुलगन आपके क्या होते हैं तो सबसे पहले बच्चों पूर लग को कि क्याते है बच्च अपर प्रिफफिक्स क्या है अपका किस होता बच्चो कर समूं है जो आपकी मुख्ष सरिंग क्लाम में नहीं आता है乾 Scout बच्च यहाँ से अपने लीखा की सी असतरी ऑर सी यह चरी ऑप देओ सियोस्तरी अगर और यहां से काउंट करते एक दो और तीन कारूं बच्वो ने क्या करते यह बचा कि नहीं तो यह बच गया तो इसका नाम क्या पढ़ेगा पढ़ेगा और जो बच गया जो मुखे सरिंखला में आपका नहीं आउसे क्या करते पूर्ष लगन का कहते हैं और हम सिद्धान पर्माण होते जिस स्रिंख्ला में तो सब से पहले préfिक्स क्या है पूर्ष लगन क्या है तुँए समूं हैर समूं हम IS जो मुख्य वासमू जो मुख्य स्रिंखला में नहीं आता है नहीं आता है उसे पूर लगने कहते है उसे वच्छो क्या कहते है पूर लगने कहते है और कुछ पूर लगने के नाम बच्छो याद कलीजिए जैसे आपका CS3 होगा इसको मेथिल कहते है क्यों? क्योंकि एक कारवन नाम मेथ होता है और एक बद इसका खाली इल लगाएं तो क्या होगा बच्छो आपका मेथिल होगा और जैसे आपका CS3 CS2 एकल बंदों के आपका एठिल कहते है और जैसे बच्छो आपका CS3 CS2 और CS3 एकल बंदों खाली हो बच्छो तो इसे होगा प्रोपील कहेंगे तो क्या कह प्रोपील कहेंगे तो ये बाते आप याद रखे और बच्छो आपके हैलोजन गरूप जो आपके हैलोजन्स है, फलोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इन सबको बच्चों आपके IOPAC ने क्या माना है? पूरलगन माना है, तो सबसे पहले यह दे फलोरीन की स्पेलिंग लिखे तो क्या होगा? E-H-E-L-O-R-I-E-N तो जब हम फ्लोरीन का नाम लिखेंगे पूरलगन के रुप में तो बच्चों क्या गरे E-N हटा करके क्या लगाए O लगाएंगे तो क्या नाम लिखेंगे बच्चों इसका फ्लोरो तो जैसे क्लोरीन है C-H-E-L-O-R-I-E-N-E इसका नाम क्या पड़ा आपको अच्छो फ्लोरो इसका नाम क्या पड़ा आपको अच्छो आयोडो तो ये आप याद रखेंगे बच्छो यहां से बाहर अच्छ आप यहीं आने वाला है और ये आप इसे जानते हैं तो आसानी से अपका नाम क्याइचर वर बच्छो आप कर लेंगे तो ठीक है बच्छो आप बात करते हैं आपके अपया अनुलगन क्या होते हैं जैसा कि हमने आपका देख लिया कि पूरु लगन क्या होते हैं अब हम आपका देखें कि मूल सब्द क्या होते हैं बच्चों रूट वर्ड है हमने क्या लिखा बच्चों मूल सब्द रूट वर्ड तो रूट वर्ड ही क्या होते है बच्चो यह होते है बच्चो आपकी जो मुखी स्रिंखला होती है जो आपकी मुखी स्रिंखला होती है तो मुखी स्रिंखला क्या मतलब है सबसे लंबी स्रिंखला कार्बन पर्माडों की जो सबसे लंबी स्रिंखला होती है उसका जो नाम होता है बच्चो उसमें पस्तित कार्बन पर्माडों का जो नाम होता है उसे हमके आगते मूल सब दिखाती है जैसे हम लिखा CS3, CS2, CH, CS2, CS3 और CS2, CS2 और CS3 अगर यहां पर बच्चो हम काउंट करें एक, दो, तीन, चार, पाच, और छे और यहां बच्चो एक, दो, तीन, चार, पाच, और पाच, अगर यह स्रिंखलाक हमने फालो किया तो कितने कारव मिले बच्चो आपका पाच आगर बढ़ाकर किये फालो कर लिए तो बच्चो कितने कारव मिले आपके 6 कारव तो यहां पर 6 कारवन बच्चो और यहां पर कितने कारवन पाच कारवन ठीक है बच्चो तो यदि हम इस स्रिंखला को सेलेक्ट करें यह वाली तो 6 कारवन इसको सेलेक्ट किया तो 5 कारवन किसमें ज्यादा कार्बन इसमें तो इसको हम क्या कहें बच्चो मुख्य स्रिंखला कहेंगे इसको हम क्या कहें बच्चो आपकी मुख्य स्रिंखला कहेंगे तो मुख्य स्रिंखला में जो इतने कार्बन होते हैं कितने कार्बन अच्छा कार्बन का जो बच्चो आपका नाम ह होगा उसको मूल सब्द कहेंगे उसको मूल सब्द कहेंगे तो क्या बात निकल क्या आई यही निकल क्या आई कि जो कार्वन परमाड़ों की सबसे लंबी स्रिंखला होगी, उसका जो नाम होता है, उसे हम क्या खाते बच्चों, मूल सब दिखाती है, तो आओ हम लिखे, मूल सब दिखाती है, बच्चों, मूल सब बच्चों क्या है, मुख्य, स्रिंखला में उपस्थित, मुख्य स्रिंखला में उपस्थित, कार्बन, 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 परमाडू का नाम, मूल सब दिखाता है, क्या कराता है, बच्चों, मूल सब दिखाता है, तो ये बच्चों आप जानते रहे हैं, ठीक है, और कुछ, अब कुछ कार्बन, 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 कार यह आप लिख रहे हैं आपका नाप तो अगर बच्चो आपका एक कार्बन होगा तो उसके हम क्या करते हैं बच्चो मेथ और दो कार्बन होगा बच्चो से हम क्या करते हैं आपका एथ तो ये चीज़े बच्चों आपको ध्यान रखनी है और तीन कार्बन निकले तो क्या कहें बच्चों प्रूप और यही बच्चों के चार कार्बन निकले तो क्या कहें बच्चों ब्यूट और यही बच्चों के पांच कार्बन निकले तो हम क्या कहें से बच्चों पिंट और यही बच्चों आपके च्छा कार्बन निकलेंगे तो उसको हम है कहेंगे बच्चों यही साथ निकलेंगे तो इसे क्या कहें बच्चो हेप्ट कहेंगे कि आठ निकलेंगे तो आठ कहेंगे और नौ तो नोन और दस तो डिक तो यहां तक बच्चो याद रखेंगे बस तो यह च्छा निकले तो क्या कहें बच्चो हेग्स यही साथ होगे बच्छों क्या कहेंगे हम हिप्ट और यही बच्छों आठ होगे तो इसे हम क्या कहेंगे आठ और यही बच्छों आपके नौ होगे तो क्या कहेंगे बच्छों आपका इसे नोन और यहीं बच्चो आपके 10 हो गये तों इसे क्या केंगे बच्चो आपका ढिक तो यह बच्चो annry कार्वन पर माड़ो का नाम रहा इससे आप याद रखिएगा इसकी सहाता से आप किसी भी इस रिंख्रा में उपर स्थिट कार्वन पर माड़ो के नाम बता देंगे जो आपकी सेल बस में है जैसे CS3, CS2 CS3 इसमें कितने कारवन नाव नहीं लिखते है बच्चो IPAC में तो 1, 2, 3 और 3 कारवन नाम क्या बच्चो प्रोप तो क्या लिखें बच्चो इसका प्रोप इसका क्या रहा बच्चो प्रोप और सब इकल बंदें तो प्रोपेन हो जाएगा तो प्रोप इसका क्या रहा है मूल सब्द रहा बच्चो तो मूल सब्द इसका क्या रहा बच्चो तो जो मूल सब्द निकल क्या है इसका क्या निकल बच्चो आपको प्रोप आया और तो इस में बच्चों देखी एक दो टीन चार ये सबसे लंभेशींग نہ वे और सबसे लंभी स्रीखला है और सबसे इसका क्या नाम पड़ेगा तो यह चीज़े आप ध्यान दीजिए कैसे मूल सद जानेंगे और कैसे पूरलंग निकालेंगे तो आप बात करते आपका प्रात्मिक अनुलंग ने हम बात करेंगे बच्चो आपका प्रात्मिक अनुलंग ने क्या होते बच्चो तो किसी भी कार्बन योगिकों के संत्रित अवस्था को या संत्रित अवस्था को जो ब्यक्ति करते हैं मतलत संत्रिप्ता को और असंत्रिप्ता को जो ब्यक्ति करते हैं क्या आखलाते बच्चो प्रात्मिक अनुलगन कहाते हैं तो इसमें हम लिख सकते हैं ऐसे अनुलगन जो ऐसे अनुलगन जो कार्बिनिक योगिकों के जो कार्बिनिक योगिकों के संत्रिप्ता चथा है कि अज्संत्रिप्ता को प्रकट करते हैं को प्रकट करते हैं और उन्हें वज्चों क्या सकेंगे आपका हम प्रात्मिक और आपकी तीन है एक कार्बन क कर्फाद मेल और एक अलम है तो अगर कार्बन कार्बन एकल बंद मिला तो बच्चो इसके लिए क्या लगा देते हैं आपको एन लगा देते हैं और यही बच्चो अगर आपको कार्बन कार्बन डबल बंद मिला तुम क्या लगा देते हैं इन लगा देते बच्चो और यही कार्बन कार्बन तुम क्या आयन लगाएंगे और सबसे ज़्यादा वराइता हम दुई बंद को देते हैं बच्चों और इसके बाद आपका त्री बंद होता है जैसे आपके कोई पूछे कि बताओ CS3 CS2 और CS3 का क्या नाम होगा तो कितने कार्बन बच्चों एक दो तीन अच्छे यह बताएं क्या आपका कोई पूर लगना है इसमें नहीं कोई कार्बन या कोई समों बचा नहीं बचा हाइट्रोजन का नाम नहीं लिखते हैं बच्चों वो आपका मूल सब То मूल सबने कितने कार्बन तीन और 3 कित्या था परो और कार्बन के बीच की है ऐकल्जर बन तो लगाएंगे आप एं तो क्या नीकल किह इसका नाम बच्चों प्रोपें है कि यहीं ओप्रो पेन है चैसे आपसे कोई पूशे वच्चो योशा एक्जाम्पल को योईत täll इते हैं इसरे चीशांठ और सियचनम्स 134 और सियज़तीस तरी चलेंगे चाहिए123 चलिए तो थी ही dealt टीन चलिया तो यो इसका नाम पर planets दूसरे कार्बेन चो जुड़ा हुआ है तो दूसरे कार्बेन जुड़ा तो इसका नाम क्या प्याइं टू मेठिल पड़ा तो ऑपका two मेठिल है तो quickly पड़ा और two मेठिल तो पूरलंगल हुए बच्चो अब मूलसब्स yht क्या है एक दो-esian कर्वास्ट Dancing Pokemonaints through MarOSE च्छोव और अलगिव थे है तो पूर लग एक रिखेंगे तो मेध्य ऐसे सांट और क्या है मैंड श्क्राइल फ्लस मूह लिखाया पर तीन कार्वन के नहीं क्या हाई का प्रोम हग तू मेथिल प्रोम और आपका एकल बंद है बच्चों क्या लगाएंगे एन तो टू मेथिल प्रोप प्लस एन अब इसी को जोड़ देजे बच्चों तो आपका आयू पैक ने मिल जाएगा टू मेथिल प्रोपेन तो यह बच्चों आपको नाम याद रखना है टू मेथिल प्रोपेन होगा इसका नाम तो ये नाम बच्चो आप ध्यान दीजेगा बहुत इसली आप कर लेंगे तो ठीक है आप बात करते हैं दुतियक अनुलगन की कि दुतियक अनुलगन क्या होते बच्चो तो दुतियक अनुलगन आपके क्रियात्मक समू होते हैं जो आपके आपके सिल्पेस हिसाब से चार है एक्चों क्योंकि यह इसकी सहायता से आप दो नंबर आसानी से पा जाएंगे तो अब बात करते हैं बच्चों दुतियक अनुलग्न आपका कि दुतियक अनुलग्न क्या होता बच्चों सिकेंडरी सपिक्स तो दुतियक अनुलग्न आपके क्रियात्मक्स होते हैं इसमें लिखें बच्चों ऐसे अनुलग्न ऐसे अनुलग्न जो क्रियात्मक समौ जो क्रियात्मक समु होते हैं जो क्रियात्मक समौ होते हैं उन्हें उन्हें बच्चों क्या कहते हैं आपका दुतियक उन्हें दुतियक अनुलगन कहते हैं ऐसे समू जो क्रियात्मक समू होते हैं कुछ आपका लिग दे रहे हैं तो एक है बच्चों कारवॉक्सलिक क्रियात्मक समू हाई कि और क्रियांत्मक से लिख पर कारवॉक्सलिक क्रियात्मक समू है हम उसके बाहि expire चnew सोफों कहते हैं और इसको मिलिख सक्ते हैं कि ए एक यह क्लेस्सी अब और एसके लिए लगाते हैं ओए यह आ सुग्स अई-इसाई लगाते हैं पहला बत्चों आख लगाये कि यह बच्छो आप जान देए और एक है अच्छो आपका ऐल्डीहाइड क्यात्मक समूँ अगीटो क्यात्मक समूँ है क्या यह क्या होते हैं्ट वक्षो आपके जो हून्ट करुआ होता है इसको क्या आपको याद रखेगा और अगला है बच्चो यहाँ पापकर मिसिंग है इसका हम इसे कीटो नहीं करते है ठिक है यह आपकी मिसी इसे N maid के यह तो किटों आपका अगला होगा है की टोन की है क्रियात्मक समों है कि टोन क्रियात्मक समफ समना है स्थे अभी तो किटून क्रियात्मक समों क्या वच्चों और इसके लिए हम क्या लगाते है बच्चो ओन लगाते हैं और कभी-कभी आप ओन पाएंगे किसे बुक में तो कई पर आन पाएंगे तो यह आप जानी है बच्चो ओन जानी है तो आप इसे ओन भी लगा घर देखिए ओन लगाई है ठीक है क्योंकि क्लास्टेंट के सेलबस्ट आपको ओन दिया ओन लगाई है तो यह रहा बच्चो और आपका एक समूं बच्चा हुआ है जो बहुत ज़्यादा इंपार्टेंट बच्चो ओएच हार्ड राक्सी समूं म और इसके लिए बच्चो लगाते हैं आपको ओयल आल तो यह रहे बच्चो आपके कुछ क्रियात्मक समूं इसे आप बच्चो याद कर लेजिए हमारी गारंटी है कि आयूपीएसी नामन क्लेचर में आपको क्लास्टेंट तक कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी है कि हाँ इस कुछ नामन क्लेचर बच्चो आपका हम देख तो बात करेंगे कुछ योगिकों के नाम कुछ है कि महत्त्व है पूण योगिकों के ना कि आयू पीएज नाम बें दिखें बच्चो तो जाद अच्छा पड़ेगा के लिए इनाम है तो जैसे बच्चों नहीं आपका लिखा CS3, CS2 और CS2 और CS3 कितने कारवन? 1, 2, 3 और 4 क्या पूर लगने है बच्चो कुछ नहीं है मूल सब्दे हाँ तो क्या लिखेंगे मच्चो आपका? ब्यूट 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 प्लस एकल बन दे तो क्या लगा है मच्चो एन और ब्यूट में एन जोड़ेंगे बच्चो आपको क्या हो जाएगा? ब्यूट और यहाँ में बच्चो आपको क्या हो जाएगा? ब्यूट प्लस एन और अड़ कर देंगे तो क्या हो जाए बच्चो ब्यूट तो यह रहा आपका पहला नावन प्रेशर बच्चों जैसे हम बात करें आपका CS3 CS2 OH तो यह देखिए बच्चों यहाँ पर आपका दुटिय क्रियात्मक समों भी आ गया और इसका नाम आप कैसे करेंगे जब आपको OH लांस्ट में लगा मिल जाए या बीच में लगा मिल जाए बच्चों आप उधर से चलिए जिधर से यह नस्दीक पड़े तो OH बच्चों क्या है आपका यह यहाँ पर नल लग करके बच्चों यहाँ पर लगा हुआ है ठीक है तो कितने कारण एक और दो अब द यह को साथ यह एकल बंदे तो 8 है कि क्या लगा लगा दिए और यहाँ क्या लिख सकते हैं और यह तो आप आल लिख कोई तो यह निकला और इसका आप आड़ करेंगे तो क्या होगा बच्चो यहां पर वन लगा सकते हैं यह लिखें कोई दिक्कत नहीं है वन एथे नाल निकला तो यह बच्चो थोड़ा इंपार्टेंट है इस पर थोड़ा ध्यान दिजिएगा यह वाले एक्जामपल पर तो ठीक है अब आपका मगला एक्जामपल लेते हैं जैसे कि आपका अच्च मैं यहां लिखा सी एस्थ्री है ऑच और और कितने कार्बने बच्चो तीन कार्बने इधर से लेंगे इधर से नस्दीक पड़े एक दो तिन और तीन कार्बन नाव बच्चो आपको पता है प्रोफ होता है प्रोप एकल बंदे बच्चों प्रात्मिक उनों लगना है इसके बार तो प्लस एन और दो प्यार है बच्चों देखिए ओए शीस पर है दो पर तो क्या लिखेंगे प्लस टू आल जोड़िए वच्चों क्या है आपका पिर ओ यह पी एन और फिर फ्रोपे आल लेकिन और दो कारवन नाम आपका होता है और डबल बंद के लिए क्या लगाते बच्छो इन प्लस इन जोड़ेंगे तो क्या होगा बच्छो एठी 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 निकला आप इसे वन इन भी लिख सकते हैं और चाहे इन भी लिखें तो यह रहा आपका एठीन का आप कैसे करेंगे कर रहे हैं तो मूल सत कितने है बच्छो दो है तो दो के लिए बच्छो आप एठ लगाएंगे और त्रिबल बंद है तो क्या लगा है बच्छो आइन तो क्या निकल क्या आपका एठाइन और एठाइन को बच्छो हम क्या कहते हैं एसी टिलीन भी कहते हैं बच्छो तो इस और कोई इस एक्जाम्पल्स अभी और ही बच्चे हुए हैं और यहां तक आपको बच्चो समझ में आया होगा तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा और अपने दोस्तों में सेर कीजेगा और अगर जो भी पॉइंट्स आपको नसमझ में आये हो तो कमेंट बाक्स में जरूर कमेंट छोड़ दीजेगा अगले वीडियो में हम आपका कम से कम 50 कार्बिने की योगी के लेकर आएंगे और जिसका हम IUPAC नामन के लेचर करेंगे बच्चो तो इसलिए आप अगले वीडियो को देखना मत भूलेगा और तब तक क्ले बच्चो गुडबाई जै हिन जै भारत